Hello friends, motivation life channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम आपको दिखाएंगे eglonima की cutting को किस तरह घर पर ग्रो कर सके। तो दोस्तों, अगर आप भी eglonima को घर पर ग्रो करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसका जो update है वो दिखा देता हूँ आपको कि किस तरह से इसकी जो ग्रोथ हुई है, रूटिंग किस तरह से डेवलप हुई है। तो दोस्तों, इसको मैंने लगाया था 21 मई को, तो आज हो चुकी है 23 जून, तो इसको एक मंथ से ऊपर हो चुका है। तो इसको मैंने दो जगह ग्रो किया था, एक पानी में ग्रो किया था, एक कोकोपीट के अंदर ग्रो किया था। तो दोस्तों, आप देख सकते हो ये पानी के अंदर ग्रो की है, उसकी जो रूटिंग है बहुत अच्छे से डेवलप हुई है और आप देख सकते हो रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। इसके बाद दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं इसको मैंने कोकोपीट के अंदर ग्रो किया था। यहाँ पर तीन छोटी-छोटी जो क-, cutting ली थी मैंने, उसको, आ, कोकोपीट के अंदर ग्रो कर दिया था, लगा दिया था। तो दोस्तों, इसका हम देख लेते हैं कि किस तरह से रूटिंग हुई है। तो इसमें जो ब्रांचेस निकली है, टहनियाँ निकल चुकी है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है, छोटी-छोटी टहनियाँ। तो यहाँ पर सबसे पहले update दिखाने का मेरा मकसद ये है क्योंकि दोस्तों बहुत सारे यूट्यूबर जो वीडियो डालते हैं वो update नहीं दिखाते, सिर्फ वीडियो बना के डाल देते हैं। और उससे जो दोस्तों, आ, जो गार्डनर लवर है, जिसको गार्डनिंग का शौक़ है, उनको वो सही से जानकारी नहीं मिल सकती जब तक उस वीडियो का जो update ना मिले। इसलिए दोस्तों मैंने यही सोचा है कि मैं हर वीडियो के अंदर लेट वीडियो बनाऊंगा, लेकिन update ज़रूर साथ में लेके आऊँगा। तो आप देख सकते हो दोस्तों, 30 दिन के बाद एक महीने से ज़्यादा हो चुका है और रूटिंग देख सकते हो कितने अच्छे से इसमें जो डेवलप हुई है। तो यहाँ पर जो मैंने तीसरी cutting इसके साथ ग्रो की थी, आप देख सकते हो इसके साथ एक छोटा सा बेबी प्लांट भी, आ, नीचे से और निकल के आ रहा है। रूटिंग बहुत अच्छे से जो इनकी डेवलप हुई है। तो दोस्तों, अगर आप भी कोई भी eglonima की वैरायटी को ग्रो करना चाहते हो घर पर, तो इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आप 100% सक्सेसफुली जो eglonima की cutting को घर पर ग्रो कर सकते हो। तो दोस्तों, ये जो वैरायटी है ये मेरे पास वाइट स्नो जो eglonima है वो वैरायटी है। तो यहाँ पर मैं ये जो cutting है ये मेरे दोस्त के घर से लेके आया था। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको cutting लगाना सिखाते हैं। दोस्तों, eglonima इंडोर प्लांट है और इसकी बहुत सारी किस्में जो दुनिया में पाई जाती हैं। नर्सरी के अंदर दोस्तों अगर आप जाओगे, इसकी जो पौधा है बहुत ही कॉस्टली मिलता है, महंगा मिलता है, दो तीन सौ रुपये से कम इसका जो प्लांट है नहीं मिलता। तो आप जो देख रहे हैं ये प्लांट snow white aglonima है। ये प्लांट दोस्तों इंडोर प्लांट है, इसको धूप में रखा हुआ था, इसलिए दोस्तों इसके जो पत्ते हैं वो बर्न हो चुके हैं, जो जल चुके हैं। इस प्लांट को हमेशा इंडोर ही रखें, ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर थोड़ी सी लाइट आती हो, डायरेक्ट धूप ना लगे। तो यहाँ पर मेरे पास जो cutting है मैंने ले लिया है। इसको दोस्तों मैं दो जगह ग्रो करूँगा, एक cutting को मैं डायरेक्ट पानी के अंदर ग्रो करूँगा, जो पानी मैं हफ्ते में दो बार चेंज करने वाला हूँ। तो दूसरी जो cutting है उसको मैं कोकोपीट के अंदर ग्रो कर करूँगा। तो दोस्तों इसको मिट्टी के अंदर भी ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही ईजी तरीके से ग्रो हो जाती है। तो मेरे पास दोस्तों मिट्टी यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं कोकोपीट में इसको ग्रो करूँगा। इसलिए इस तरह से दोस्तों जो eglonima के एक्स्ट्रा पत्ते हैं उसको मैं तोड़ देता हूँ और नीचे से एक cutting एक्स्ट्रा तैयार कर लूँगा इसमें से। तो eglonima की जो ख़ास बात यह है कि इसकी जो cutting है, दो इंच की cutting को भी बहुत ही आसानी से हम ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास दो इंच से भी छोटी एक cutting ली है। उसके बाद इसमें से मैं जो दो cutting और तैयार कर लेता हूँ जो दो इंच से बड़ी है। तो आप देख सकते हो दोस्तों मेरे पास तीन cutting अलग से तैयार हो गया, जिसको मैं कोकोपीट के अंदर ग्रो करूँगा और एक जो cutting है जो पत्ते के साथ है उसको मैं पानी में ग्रो करूँगा। तो यहाँ पर मैंने एक छोटी सी बोतल ली है और बोतल को ऊपर से कट कर लिया है और उसके अंदर उसको धोकर साफ़ पानी भर लिया है। तो इसके बाद दोस्तों हम जो cutting है, एक cutting को पानी के अंदर ग्रो करेंगे। तो आप देख सकते हो इस तरह से पानी भर लेना है हमने और उसके बाद इस cutting को इसके अंदर हम लगा देंगे। ध्यान रहे दोस्तों ये जो हमारे प्लांट है इनको इंडोर रखना है, डायरेक्ट धूप में नहीं रखना। तो दोस्तों दूसरी बात यह है कि जो हम पानी के अंदर ग्रो कर रहे हैं इसका जो पानी हफ्ते में दो बार कम से कम चेंज हमने करना है। इसके बाद हमने ली है एक और बोतल, तो इसको हम हाफ़ कट कर लिया है। इसके अंदर हमने नीचे चार छोटे छोटे होल कर लिए है। दोस्तों होल हमेशा जो भी आप गमला यूज़ करें, मिट्टी लगाएं उसके अंदर, मिट्टी में अगर प्लांट लगाते हो तो उसके अंदर होल पक्का होना चाहिए, ताकि दोस्तों अगर एक्स्ट्रा पानी गमले के अंदर चला जाता है तो उससे जो पानी नीचे से निकल जाए और जो आपका प्लांट है उसकी जो रूट्स है वो गले ना और जो हमारा प्लांट है बहुत अच्छे से सक्सेसफुली वो चल जाए। इस तरह से हमने कोकोपीट हमारे जो बोतल है इसके अंदर लगा दी है। इसके बाद हम एक एक करके cutting को इसके अंदर लगा देंगे और अच्छे से इसको दबा देंगे। तो दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि जब भी आप cutting इसकी कर रहे हो पत्ते निकालने के बाद, तो ध्यान रखें कि इसकी ऊपर वाली साइड कौन सी रहनी है cutting की और नीचे वाली साइड कौन सी रहनी है। तो दोस्तों अगर आप उल्टा इसकी cutting लगा देंगे तो ये ग्रोथ नहीं करेगा, ये आपकी जो cutting है ऐसे कैसी ही पड़ी रहेगी। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने ये जो cutting है वो दोनों रेडी कर दी है, लगा दी है। एक cutting मैंने पानी के अंदर लगाई है, दूसरी जो cutting है वो मैंने कोकोपीट के अंदर लगाई है। तो दोस्तों एक महीने के अंदर इसका जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा आता है। तो इसको दोस्तों हमेशा मार्च से लेकर आप अक्टूबर नवंबर तक लगा सकते हो। बहुत सर्दी में जो इसकी cutting है वो अच्छे से नहीं होती, डेवलप नहीं होती, इसलिए दोस्तों इसको सर्दी के अंदर बिल्कुल cutting इसकी ग्रो ना करें।
और दूसरी बात यह है दोस्तों कि इसको डायरेक्ट सनलाइट में, इसका अगर गमला है तो इसको ना रखें, तो इसके डायरेक्ट सनलाइट लगने से जो पत्ते हैं वो जल जाते हैं, जो इसकी खूबसूरती है वो नहीं रहती। तो cutting के अंदर हम एक बार अच्छे से पानी डाल देंगे, इसको फिल कर देंगे। इसके बाद इसको हमने शेडो में रखना है दोस्तों। तो इसको ऐसी जगह रखना है यहाँ डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो और थोड़ी थोड़ी जब वहाँ पर रोशनी आती हो ऐसी जगह पर हमने रख देना है। तो आप देख सकते हो दोस्तों दस बारह दिन के बाद इसकी जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छे से स्टार्ट हो गई है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकॉन के बटन को दबा दें, जिससे दोस्तों आपके पास हमारी नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।